बिहार में बड़े पैमाने पर आईएएस अधिकारियों का तबादला, 5 जिलों के डीएम और आईपीएस अधिकारियों का ट्रांसफर। आमिर सुबहानी बने नए मुख्य सचिव। बिहार में कड़ाके की ठंड, आज से चलेगी पछुआ हवा, कई जिलों में दिखेगा अधिक असर। मुंबई दिल्ली फिर बना कोरोना का हॉटस्पॉट, राजधानी में आए 1313 नए मामले, तो मुंबई में 3000 से अधिक लोग संक्रमित। dtvbharat के सम्मान की खूब हुई तारीफ, तो कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे स्वास्थ्य मंत्री और पंचायती राज मंत्री ने कई कार्यक्रमों को सराहा। नमस्कार, dtvbharat में आपका स्वागत है। मैं हूं पूजा वर्मा और खबरें अब विस्तार से करेंगे, लेकिन सबसे पहले रुख कर लेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का। बड़ी खबर गोपालगंज से सामने आ रही है। उत्पाद विभाग की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, जहां उत्पाद विभाग ने बड़ी कार्रवाई की है। वाहन से 28 कार्टन विदेशी शराब जब्त किया गया है। दरअसल कुचाय कोट के भठाव मोड़ की यह घटना बताई जा रही है। भठावा मोड़ की यह घटना है दरअसल। और देखिए, उत्पाद विभाग ने यह बड़ी कार्रवाई की है। 28 कार्टन विदेशी शराब जब्त किया गया है। लगातार शराबबंदी को सफल बनाने के लिए प्रशासन ने पूरी ताकत झोंक दी है और इसी के मद्देनजर छापेमारी का दौर जारी है। नए साल को लेकर किसी तरीके की कोई घटना ना घटे, साथ ही साथ बड़े पैमाने पर जो शराब तस्कर है वो नए साल में एक अलग फिराक में है, तस्करी की फिराक में है, लेकिन नकेल कसने के लिए प्रशासन ने पूरी तरीके से अब जिम्मेदारी उठाई है और इसी के मद्देनजर छापेमारी का दौर जारी है। और इसी सिलसिले में गोपालगंज में उत्पाद विभाग ने बड़ी कार्रवाई करते हुए 28 कार्टन विदेशी शराब जब्त किया है। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां कुचाय कोट के भटवा मोड़ की यह घटना बताई जा रही है और यहां पर लगातार पुलिस जो है वो छापेमारी कर रही है। दरअसल वाहन जांच के दौरान पुलिस ने 28 कार्टन विदेशी शराब जब्त किया है। नए साल में तस्कर जो है वो काफी ज्यादा एक्टिव हो गए हैं, लेकिन प्रशासन काफी ज्यादा एक्टिव उनसे भी ज्यादा नजर आ रही है और इसी के मद्देनजर लगातार छापेमारी अभियान जारी है। प्रशासन जो है वो पूरी तरीके से अलर्ट है और छापेमारी का दौर जारी है।
तो प्रशासनिक फेरबदल, जी हां, आपको बता दें कि बड़े पैमाने पर प्रशासनिक फेरबदल हुई है। दरअसल 1987 बैच के आईएएस अधिकारी आमिर सुबहानी को बिहार का नया मुख्य सचिव बनाया गया है। इसके लिए अधिसूचना भी जारी कर दी गई। दरअसल बिहार के निवर्तमान मुखिया सचिव त्रिपुरारी शरण कल यानी 31 दिसंबर को रिटायर होने वाले हैं, यानी कि आज ही वो दिन है जब वो रिटायर होंगे और ऐसे में अब राज्य के मुख्य सचिव की जिम्मेदारी चर्चित आईएएस आमिर के कंधों पर होगी। इसके अलावा कई अन्य विभागों के अधिकारियों का भी ट्रांसफर हुआ है। दरअसल आपको बता दें कि सरकार ने दरभंगा, गया, नालंदा, समस्तीपुर, सुपौल समेत कई जिलों के डीएम का तबादला कर दिया है। तो ये वो सूची है जो आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। देखिए, नया साल आने वाला है और बड़ा प्रशासनिक फेरबदल, बड़े पैमाने पर आईएएस अधिकारियों का तबादला हुआ है। 5 जिलों के डीएम को बदला गया है। गृह विभाग ने दरअसल रात को ये सूची जारी की है जिसमें इस फेरबदल की जानकारी दी गई है। दरभंगा के एसएसपी बाबूराम को भागलपुर और बेगूसराय के एसपी अवकाश कुमार को दरभंगा का नया एसएसपी बनाया गया है। तो नए साल से पहले ये बड़ा फेरबदल। इस खबर पर अधिक बातचीत करने के लिए हमारे संपादक राजेश जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। राजेश जी, नया साल आने वाला है और ऐसे में बड़े पैमाने पर प्रशासनिक फेरबदल क्या संकेत देता है?
जी बिल्कुल, जिस तरह से नए मुख्य सचिव जो बनाए गए हैं आमिर सुबहानी के बनते ही आप कह सकती हैं नए साल में एक नया बड़ा फेरबदल है।
जी।
और हाल के दिनों में अगर देखा जाए तो बिहार सरकार इस तरह से प्रशासनिक स्तर पर इतनी बड़ी फेरबदल नहीं की है। तकरीबन 28 आईएएस का तबादला हुआ है, 50 आईपीएस बदले गए हैं, तो ये एक बड़ी कार्रवाई हुई है और आप कह सकते हैं बड़ा परिवर्तन हुआ है। 6 जिलों के डीएम बदले गए हैं। पटना में पूर्वी और पश्चिमी सिटी एसपी को भी बदल दिया गया है, पटना एसएसपी को भी बदला गया है।
जी।
तो एक बड़ा एक तबादला है। तकरीबन आपको बता दें 14 जिलों को नए एसपी मिले हैं। तो इस तरह से पूरी स्थिति को अगर देखा जाए तो नीतीश कुमार ने या कह लें बिहार सरकार ने एक बड़ा परिवर्तन किया है। लेकिन इसके साथ ही एक बड़ी चुनौती ये भी है कि जो बड़े पैमाने पर तबादला किया गया है, बड़े नए लोगों को जो जिम्मेवारी सौंपी गई है, कुछ लोग जो पहले से थे उन्हें और बड़ी जिम्मेवारी दी गई है।
जी।
इनके साथ एक बड़ी चुनौती ये भी होगी बिहार सरकार के लिए कि हाल के दिन में आप देख रहे हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार अभियान पे हैं, शराबबंदी हो, दहेजबंदी, बाल विवाह जैसे जो सामाजिक कुरीतियां हैं उसके खिलाफ वो लगातार लड़ रहे हैं।
जी।
इस बीच में हाल के दिनों में आपने ये भी देखा होगा कि शराबबंदी कानून लागू होने के बावजूद भी अन्य जगह तो छोड़ ही दीजिए, विधानसभा के परिसर में भी शराब की बोतलें मिली हैं, तो एक बड़ी चुनौती है।
बिल्कुल। हम्म
तो ये जो बड़े पैमाने पर तबादला जो किया गया है, इस तबादले के बाद जो समस्याएं आ रही हैं और सरकार पर जो सवाल उठ रहे हैं, क्या इस तबादले के बाद उनके जो तमाम सवाल हैं विपक्ष और आम जनता के, उसके जवाब मिलेंगे?
जी बिल्कुल।
ये एक बड़ी चुनौती है। आमिर सुबहानी का जहां तक
राजेश कुमार जी, एक छोटा सा सवाल ये भी आपसे पूछना चाहेंगे कि देखिए, शराबबंदी को सफल बनाने के लिए नीतीश कुमार लगातार अभियान चला रहे हैं, समाज सुधार अभियान, और हमने देखा है कि उस समाज सुधार अभियान में भी वो अधिकारियों को भी फटकार लगाते हुए नजर आए। कल भी उन्होंने जब वो संबोधित कर रहे थे जीविका दीदियों को, तो अधिकारी आपस में बातचीत कर रहे थे। देखिए, लगातार जो अगर हम बात करें सीएम नीतीश की, तो वो अधिकारियों को लेकर के बेहद हम कह सकते हैं सख्त नजर आ रहे हैं और अब जिम्मेदारियां भी बढ़ गई है, क्योंकि शराबबंदी और कई अहम मुद्दे हैं जिसको सीएम नीतीश कुमार को सफल बनाना ही है, क्योंकि विपक्ष लगातार घेर रहा है।
देखिए, जब तक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं, बिहार के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर विराजमान हैं, तब तक ये तय मानिए कि शराबबंदी कानून हटने वाला नहीं है। ये मुख्यमंत्री ने भी कई बार खुले मंच से उन्होंने कहा है। हाँ, उनके नहीं रहने पर शराबबंदी कानून में जो तब्दीलियां करनी है हो सकती है, लेकिन फिलहाल शराबबंदी कानून में कोई तब्दीलियां नहीं होने जा रही है।
बिल्कुल।
और आमिर सुबहानी की एक बात मैं बता देता हूं, जो कि मुख्य सचिव बनाए हैं, नीतीश कुमार के काफी करीबी है, और इनकी सबसे बड़ी खासियत है वो ये खासियत है कि इनके टेबल पर फाइलें लंबित नहीं होती हैं, तो किसी भी अधिकारी के लिए एक बड़ी उपलब्धि मानी जाती है।
जी।
तो आमिर सुबहानी मद्य निषेध डिपार्टमेंट में भी रहे हैं, तो उनको एक अच्छी तरह से जानकारी, काफी लंबा प्रशासनिक अनुभव रहा है, डीएम भी रहे हैं, कई जिलों का कार्यभार, कई विभागों को उन्होंने देखा है। तो बिहार और खासकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बीच में, आमिर सुबहानी और नीतीश कुमार के बीच में काफी अच्छी एक दूसरे को लोग समझते हैं, एक दूसरे की कार्यशैली को। तो एक बड़ी चुनौती है शराबबंदी को लेकर। जो आपने सवाल किया कि हाल के दिनों में जब वो सभा को संबोधित कर रहे थे, उस दौरान कई अधिकारी उनके भाषण में इंटरेस्ट लेते नहीं नजर आ रहे हैं। तो इस बात को लेकर मुख्यमंत्री को भी सोचना चाहिए कि इतनी तकरीबन 40 से 45 मिनट उनका जो लंबा भाषण होता है, और आप 2016 से लेकर अब तक शराबबंदी और दहेजबंदी और बाल विवाह को लेकर जो उनके भाषण रहे हैं, वो script same to same copy किया हुआ है।
जी जी।
तो ये एक ही बात वो लगातार हर सभा में बोल रहे हैं और यही वजह है कि उनके अधिकारी भी उनके भाषण में इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं। तो इस पर मुख्यमंत्री को सोचने की जरूरत है कि आखिर ऐसा क्या बात है कि जब मैं कह रहा हूं मेरे सामने अधिकारी सुनने को तैयार नहीं है, आम पब्लिक की तो बात छोड़ ही दीजिए।
बिल्कुल। हम्म हम्म
तो ये भी एक समीक्षा का विषय है, मुख्यमंत्री को इस पर भी सोचना चाहिए। लेकिन ये जो तब्दीलियां की गई हैं, उम्मीद की जानी चाहिए कि इस इस नई जिम्मेवारी, जो नए लोग आए हैं उनके ऊपर जो नई जिम्मेवारी होगी, सरकार की जो आकांक्षाएं हैं, जो उम्मीदें हैं, उस पर वो खरा उतरेंगे और जनता के जो तमाम सवाल हैं उन सवाल को पूर्णतः आप कह सकते हैं लागू करने में कामयाब होंगे, हमें उम्मीद करनी चाहिए।
बिल्कुल जी
लेकिन आगे आने वाले दिनों में चुनौतियां हैं, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता है।
जी
पूजा।
बिल्कुल राजेश जी, बेहद शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। तो देखिए, बड़ा प्रशासनिक फेरबदल है, जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं और ऐसे में ये बड़े पैमाने पर जिस तरीके से फेरबदल हुआ है, प्रशासनिक फेरबदल हुआ है, अब नजरें इस बात पर टिकी हुई हैं कि जो जिम्मेदारी और जो पद का फेरबदल हुआ है और आईएएस अधिकारियों का तबादला बड़े पैमाने पर हुआ है, तो ऐसे में क्या प्रशासनिक व्यवस्था पहले से ज्यादा और चुस्त दुरुस्त दिखती है, क्या प्रशासनिक व्यवस्था पहले से ज्यादा और सख्त दिखती है या नहीं। हालांकि नए साल आने वाले हैं और नए साल से पहले कल से एक नया साल है और नए साल में प्रशासन पूरी तरीके से हर चीजों को निपटाने में कितनी कारगर होगी, इस पर भी निगाहें टिकी रहेंगी। चलिए अगली खबर का रुख कर लेते हैं। समस्तीपुर एसपी और डीएम का तबादला किया गया। डीएम शशांक शुभांकर का नालंदा तो योगेंद्र सिंह समस्तीपुर के नए डीएम बने हैं। वहीं हृदयकांत समस्तीपुर नए एसपी बने हैं। तो आपको बता दें कि ये जो प्रशासनिक फेरबदल हुआ है उसमें समस्तीपुर के डीएम और एसपी का भी तबादला किया गया है और अब इन्हें नई जिम्मेदारी दी गई है। योगेंद्र सिंह समस्तीपुर के नए डीएम बनाए गए हैं। वहीं समस्तीपुर डीएम और एसपी का जब तबादला हुआ है तो देखिए जिम्मेदारी बढ़ गई है। अब एक नए जिले को संभालना है और वहां पर पूरी व्यवस्थाओं को देखना है। ऐसे में नए साल से ये जो जिम्मेदारियां हैं वो सभी अधिकारियों की बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। कोरोना के डराते आंकड़े, बात करेंगे कोरोना की। बिहार में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की एंट्री हो चुकी है। जानकारी के अनुसार स्वास्थ्य विभाग ने पटना के एक मरीज में ओमिक्रॉन वेरिएंट की पुष्टि कर दी है। इधर पटना में ओमिक्रॉन के मरीज मिलते ही जिलाधिकारी ने सिविल सर्जन पटना को सर्विलांस टीम का गठन करने का आदेश दे दिया है। जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह की माने तो क्लोज कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग किया जा रहा है और सभी लोगों की जांच कराई जाएगी और अगर किसी से और किसी में पॉजिटिव होने की पुष्टि होती है तो उनका जीनोम सीक्वेंसिंग कराया जाएगा। दरअसल आपको बता दें कि ये जो जीनोम सीक्वेंसिंग है इसी के जरिए अब ये पुष्टि की जा रही है कि मरीज में ओमिक्रॉन है या नहीं, यानी कि ये जो नया वेरिएंट ओमिक्रॉन है इसकी जांच के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग कराना बेहद जरूरी है। तो राजधानी पटना में भी अब ओमिक्रॉन की एंट्री हो गई है। अब प्रशासन जो है इसको लेकर अलर्ट हो गया है और नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बिहार में एंट्री के बाद अब लोगों को भी सतर्क रहने की जरूरत है।
और चलिए एक बड़ी खबर झारखंड से सामने आ रही है। झारखंड में कोरोना का प्रकोप बढ़ गया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, झारखंड में कोरोना का प्रकोप बढ़ गया है। 24 घंटे के अंदर 482 संक्रमित मिले हैं। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, देखिए किस तरीके से देश में अब संक्रमितों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। रांची में 246 संक्रमित मिले हैं। आपको बता दें कि रांची में संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर अब 563 हो गई है। तो लगातार झारखंड में कोरोना का प्रकोप बढ़ता नजर आ रहा है और ये एक अकेला राज्य है जहां इतने सारे मरीज एक साथ मिले हैं। तो देखिए धीरे धीरे, और झारखंड की राजधानी रांची है जहां पर देखिए 246 मरीज एक साथ मिले हैं। राजधानी में इस तरीके से एक साथ संक्रमितों का मिलना अब चिंता बढ़ा रहा है और देश की चिंता भी बढ़ रही है। क्या बिहार, क्या झारखंड, हर जगह कोरोना के मामले बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। संक्रमितों के आंकड़े में लगातार इजाफा हो रहा है और यहां ये आंकड़े डराते हुए नजर आ रहे हैं। प्रशासन तो अलर्ट है ही, लोगों को अलर्ट होने की जरूरत है। DTVbharat अपने तमाम दर्शकों से यह अपील करता है कि आप सुरक्षित रहिए, सचेत रहिए और उन तमाम गाइडलाइंस का पालन कीजिए जो सरकार ने जारी किया है, क्योंकि इन बढ़ते आंकड़ों को इसी तरीके से रोका जा सकता है, क्योंकि इन बढ़ते आंकड़ों पर इसी तरीके से नियंत्रण किया जा सकता है। हालांकि अब इन बढ़ते मामलों को लेकर प्रशासन भी पूरी तरीके से अलर्ट हो गया है। राजधानी रांची में भी आंकड़े अब डरा रहे हैं। और इस खबर पर बातचीत करने के लिए हमारी सहयोगी एकता हमारे साथ लाइव जुड़ गई हैं। एकता, जो आंकड़े हम देख रहे हैं, बात अगर बिहार की करें, झारखंड की करें या देश की करें, अब ये आंकड़े डराते हुए नजर आ रहे हैं। एकता
जी बिल्कुल पूजा, बात कहीं की करें, बिहार हो, झारखंड हो या फिर देश के किसी भी राज्य की करें, सभी जगह आंकड़े जो है काफी डराने वाले आ रहे हैं।
जी।
बिहार में भी उसी तरीके से केसेस बढ़ी है और अभी जैसा कि आपने हमारे दर्शकों को झारखंड की ब्रेकिंग बताई, जहां आपको बता दें कि 482 नए मामले मिले हैं, तो कहीं ना कहीं पूजा ये आंकड़े बहुत ज्यादा डरावने आ रहे हैं।
हम्म हम्म
और आपको बता दें कि मुंबई और दिल्ली को पहले से ही जो है वो हॉटस्पॉट घोषित कर दिया गया है।
हम्म
तो ऐसे में लगातार ओमिक्रॉन के जो मामले हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और अभी ताजा मामला ये है कि बिहार में भी ओमिक्रॉन की एक पेशेंट मिले हैं, जिसको लेकर के बिहार में बोल सकते हैं कि काफी ज्यादा खलबली मच गई है। आपको बता दें पूजा कि वो बिहार से दिल्ली गए थे अपने भाई से मिलने। दरअसल उनके भाई जो है वो विदेश से लौटे थे, उसके बाद उनके RT-PCR test कराई गई थी और आपको बता दें पूजा कि RT-PCR test के बाद जो है उनकी रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई थी, जिसके बाद जीनोम सीक्वेंसिंग के जरिए उनकी जो ओमिक्रॉन की जांच कराई जा रही है, जिसमें भी उनकी रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई थी।
हम्म
उसके बाद कह सकते हैं कि पूरे दिल्ली में हलचल मच गई थी। उसके बाद जब दिल्ली से मिलने के बाद उनके भाई जब पटना आए थे तो उनकी भी RT-PCR test कराई गई थी और उनकी रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई थी। उसके बाद कह सकते हैं पूजा की पूरी जो एरिया है उसको जो है वो हॉटस्पॉट में तब्दील कर दिया गया है और पूरे परिवार को आइसोलेशन में भेज दिया गया है।
एकता, नया साल आ रहा है, एकता, नया साल दस्तक देने वाला है और हम कह सकते हैं कि ये नया साल जो है वो काफी ज्यादा डराने वाला हो गया है। और अब ऐसे में ये बेहद जरूरी है कि जहां एक तरफ प्रशासन अलर्ट है, सरकार अलर्ट है, लोग अलर्ट रहे। नए साल में जश्न को ज्यादा से ज्यादा सीमित करने की जरूरत है एकता, क्योंकि ये आंकड़े अगर बढ़ गए तो फिर परेशानी भी बढ़ जाएगी।
जी पूजा, बिल्कुल। और नए साल में लोगों को, जो हमारी जनता है, उन्हें इस बात पर जरूर से ही गौर करना चाहिए कि जिस तरीके से आंकड़े बढ़ रहे हैं, अब हमें कहीं ना कहीं सचेत होने की जरूरत है, वरना कह सकते हैं कि इतिहास जो है फिर से दोहरा सकता है। क्योंकि सभी राज्य, अब कह सकते हैं पूजा कि ऐसे कोई राज्य नहीं है जहां से कोरोना के मामले सामने नहीं आ रहे हैं, चाहे वो देश के कोई भी राज्य हो। ऐसे में राज्य सरकार जो है वो तो सचेत दिख रही है, साथ में केंद्र सरकार भी सचेत दिख रही है। आपको बता दें कि कई सारे जिले में जो है धारा 144 लागू हो गया है। भागलपुर के जिले में धारा 144 लागू है और सभी जिले के डीएम ने जो है सख्त निर्देश दिए हैं। खास करके जो न्यू ईयर आने वाला है उसको लेकर काफी लोग जो है काफी ज्यादा प्लानिंग किए हुए थे कि यहाँ जाएंगे, ये पार्टी करेंगे, लेकिन इसको लेकर सभी डीएम ने सख्त निर्देश दिए हैं और अधिकतर जिले में जो है धारा लागू कर दिया गया है। और जहां तक नाइट कर्फ्यू की बात है वो भी अधिकतर जिलों में लगा दिए गए हैं। और कहीं ना कहीं पूजा ये कदम उठाना बहुत ही ज्यादा जरूरी था, क्योंकि जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं और अभी भारत में एक खबर आई थी जहां ओमिक्रॉन से एक व्यक्ति की मौत भी हो गई है पूजा, तो कहीं ना कहीं ये जो डराने वाले आंकड़े आ रहे हैं, ऐसे में ये जो कदम उठाई जा रही है सरकार के द्वारा वो तो सराहनीय है ही, लेकिन अब जनता की बारी है कि वो भी कहीं ना कहीं सचेत हो जाए।
चलिए एकता, आपको बिल्कुल बिल्कुल एकता, और आपको यहाँ पर रोकना चाहेंगे और दर्शकों को ये भी बता दें कि देश में कोरोना के बढ़ते मामले ने एक बार फिर प्रशासन से लेकर लोगों तक की चिंता बढ़ा दी है और कुछ ही दिनों में कोविड के बढ़े मामले में दुगुनी बढ़ोतरी से देश में तीसरी लहर की आशंका गहरा गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार 30 दिसंबर को पिछले 24 घंटों में देश भर में कोरोना के 13,154 नए मामले दर्ज किए गए थे, जो बुधवार की तुलना में 43% हैं। वहीं देश के दो प्रमुख शहर मुंबई और दिल्ली में सबसे ज्यादा कोरोना संक्रमितों के मामले आ रहे हैं। मुंबई दिल्ली एक बार फिर कोरोना का हॉटस्पॉट बन चुका है। और बात अगर पिछले 24 घंटों की करें तो कोरोना संक्रमितों के आंकड़े जो हैं वो अब 3671 हो गए हैं, यानी कि नए मरीज मिले तो दिल्ली में 8 महीने बाद सबसे ज्यादा यानी कि 1313 केस दर्ज किए गए। तो देखिए दिल्ली की जो स्थिति है ये बेहद डरावने वाली है और इन आंकड़ों में लगातार तेजी से इजाफा हो रहा है और दिल्ली के लोगों को सावधानी बरतने की यहां पर जरूरत है। दिल्ली के लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। मुंबई दिल्ली जो है यहाँ के आंकड़े हैं वो लोगों को डराते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए मुंबई में अब धीरे धीरे जरूरी ये हो गया है कि प्रशासन के साथ साथ लोग भी अलर्ट रहें। भागलपुर जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने जिला में धारा 144 लागू कर दिया है। दरअसल उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि सभी पार्क और उद्यान को 31 दिसंबर से 2 जनवरी तक बंद रखने का निर्देश है। साथ ही कोविड-19 के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के संक्रमण और प्रसार को रोकथाम और नववर्ष में होने वाले आयोजन में सार्वजनिक स्थल पर भीड़ के एकत्रित होने की संभावना है। ऐसे में इसी के मद्देनजर दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। साथ ही इसे कड़ाई से अनुपालन करने के भी निर्देश दिए गए हैं।
का आया है, जितने भी पार्क हैं वो बंद रहेंगे नववर्ष के एक दिन पहले से लेकर के बाद तक। तो हम लोग डिटेल आदेश जो है वो आज निकालने जा रहे हैं, क्योंकि कोविड का और ओमिक्रॉन का खतरा है, तो हम लोगों को पर्याप्त सतर्कता बरतनी है।
मुंगेर एसपी के निर्देश पर पुलिस ने नए साल के मौके पर जाम छलकाने वालों पर नकेल कसने के लिए लगातार विशेष छापेमारी अभियान चला रही है। ऐसे में कोतवाली थाना पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी कर एक घर से 210 पैकेट विदेशी शराब बरामद किया है। इस मामले में पुलिस ने 2 लोगों को गिरफ्तार भी किया है।
के निर्देश पर जो 1 जनवरी है वो उसको लेकर के हम लोग विशेष रूप से सतर्कता बरत रहे हैं। इसी क्रम में आज छापामारी क्रम में जो पंडाल गली है बड़ी बाजार में, उस गली में राजेश पोद्दार हैं और चिंटू उनका बेटा है चिंटू पोद्दार, दोनों को उनके घर से काफ़ी मात्रा में अवैध शराब के साथ गिरफ्तार किया गया है। अधीक्षक महोदय के निर्देश पर जो 1 जनवरी है वो उसको।
मुजफ्फरपुर के भूमिहार ब्राह्मण सामाजिक फ्रंट ने पप्पू देव हत्याकांड की जांच सीबीआई से कराने की मांग को लेकर न्याय मार्च निकाला, जहां फ्रंट के द्वारा कैंडल जलाकर पप्पू देव को श्रद्धा सुमन भी अर्पित की गई। वहीं खुदीराम बोस फुटबॉल मैदान में सैकड़ों की तादाद में फ्रंट के कार्यकर्ता जिला अध्यक्ष अरुण कुमार सिंह के नेतृत्व में न्याय मार्च निकाला, जहां न्याय मार्च शहर के विभिन्न मार्गों से गुजरते हुए पप्पू देव के दोषी पुलिसकर्मी पर कठोर कार्रवाई करने और सरकार विरोधी नारा लगाते हुए खुदीराम बोस स्मारक स्थल पहुंचे।
राज्य में भूमिहार समाज को टारगेट करके अपराधी और सरकार चुन चुन कर सामाजिक कार्यकर्ताओं का हत्या कर रहा है। हाल के दिनों में सहरसा में पप्पू देव का पुलिस कस्टडी में हत्या हुआ। पुलिस ने फर्जी इनकाउंटर बना के हार्ट अटैक से मरने का बाद एक कहानी गढ़ा, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद पुलिस का चेहरा पूरी तरह बेनकाब हो गया है। ये हत्या पुलिस सफेदपोश के गठजोड़ का परिणाम है। आज राज्य के 38 जिला में भूमिहार ब्राह्मण सामाजिक फ्रंट की ओर से न्याय मार्च, कैंडल मार्च निकालकर हम राज्य सरकार से मांग करते हैं कि इस हत्याकांड का शीघ्र सीबीआई से जांच कराओ, न्यायिक जांच कराओ।
सर्दी का सितम, पटना सहित बिहार के कई जिलों में तापमान में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। जहां पिछले 2 दिनों से कई इलाकों में बारिश हुई, वहीं अब मौसम का मिजाज शुक्रवार से बदल जाएगा। दरअसल राज्य में पूर्वी हवा बंद होकर पछुआ चलने लगेगी, जिसमें न्यूनतम तापमान में 2-4 डिग्री की गिरावट दिखेगी। वहीं इसके साथ ही राज्य के कुछ जगह पर मध्यम और घने स्तर का कोहरा छाने की आशंका है और 1-2 स्थानों पर हल्की बूंदाबूंदी का पूर्वानुमान भी लगाया गया है। तो देखिए, बिहार में आज से पछुआ हवा चलेगी, ठंड अब बढ़ गई है और कई जिलों में इसका अधिक असर देखा जाएगा। हालांकि देखिए, राजधानी पटना में भी बारिश हुई। बारिश के बाद अचानक मौसम में एक बड़ा बदलाव हुआ और यहाँ ठंड बढ़ गई है। बिहार के कई जिलों में आज से ठंड जो है वो अधिक प्रभावी दिखेगा। ठंड का सितम अब धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है और तापमान में उतार चढ़ाव लगातार दर्ज की जा रही है। और खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता उत्कर्ष हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। उत्कर्ष, देखिए लगातार मौसम जो है वो अब करवट ले रहा है और ठंड अब काफी ज्यादा प्रभावी भी होने वाला है आज से।
बिल्कुल पूजा, देखिए लगातार बीते कई दिनों से है जो वो बिहार में रुक रुक कर बारिशें हो रही हैं। बिहार के अलग अलग जिलों में बारिश हो रही है। ऐसे में जो तापमान है उसमें गिरावट तय थी और ऐसे में जो मौसम विभाग है उसके द्वारा पहले ही अलर्ट जारी कर दिया गया था कि बिहार के अलग अलग जिलों में जो है वो बारिश भी होगी और उसके साथ कोहरे का जो जिस तरीके से कोहरा बिहार में होगा वो भी देखने को मिलेगा। और 31 तारीख से बिहार में ठंड है वो बढ़ जाएगी। अमूमन जो दिन का समय होता है वो करीब 13 डिग्री जो है वो ठंड रहती है, लेकिन शाम होते होते करीब 5 डिग्री तक चली जाती है। तो कहीं ना कहीं बिहार में आज से ठंड का जो प्रकोप है वो बढ़ना तय है। पूजा।
बिल्कुल उत्कर्ष, बेहद शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो देखिए, आज से कई जिलों में ठंड बढ़ जाएंगे और तापमान में ये उतार चढ़ाव ही है जो मौसम में इस तरीके से बदलाव ला रही है। हालांकि बिहार में आज से पछुआ हवा भी चलने वाली है। DTV Bharat तमाम दर्शकों से ये अपील करता है कि आप अपना ख्याल रखें, जहां भी जाएं पूरे व्यवस्था के साथ जाएं ताकि किसी तरीके की परेशानी आपको झेलनी न पड़े।
बुधवार को राजधानी पटना में dtvbharat ने पंच परमेश्वर सह बिहार श्री सम्मान का आयोजन किया, जिसका सफल संपन्न किया गया। और वहीं कार्यक्रम में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में सूबे के कई प्रखंडों से निर्वाचित होकर आए जनप्रतिनिधियों के साथ ही सूबे के सबसे कम उम्र की मुखिया बनी अनुष्का के साथ ही प्रदेश के कई क्षेत्रों में बेहतर काम करने वाले विभूतियों को सम्मानित किया गया। वहीं कार्यक्रम की शुरुआत विशिष्ट अतिथि माननीय स्वास्थ्य मंत्री बिहार सरकार मंगल पांडे, मुख्य अतिथि पंचायती राज विभाग मंत्री सम्राट चौधरी और समाज सेवी नंद जी तिवारी ने dtvbharat के सीएमडी डॉक्टर धीरज कुमार के साथ ही कई अन्य गणमान्य दीप प्रज्वलित कर किया, जिसके बाद सभी गणमान्यों का स्वागत किया गया।
मित्रों, आज इस कार्यक्रम में आके मुझे बहुत प्रसन्नता हुई, इसलिए कि जिस दिन डीटीवी चैनल का उद्घाटन हुआ था तो उद्घाटन भी मैंने ही किया था इस चैनल का, और यह चैनल लगातार बेहतर तरीके से अपनी जिम्मेवारियों का निर्वहन मीडिया के क्षेत्र में कर रहा है। समाज में इसने अपनी एक पहचान बनाई है और एक प्रतिष्ठा बनाई है। और मैं धीरज जी को कहना चाहूंगा, मुझे या सम्राट जी, हम लोगों को तो समय कम मिलता है, टीवी भी कम देख पाते, लेकिन मैं जब घर में जाता हूं रात को तो पिताजी को देखता हूं तो डीटीवी जरूर देख रहे होते, पता नहीं क्या है, पिताजी मेरे जरूर डीटीवी देख रहे होते, तो कुछ तो खासियत होगा जरूर। और समाज में भी आपकी प्रशंसा सुनने को मिलती है। तो जो मीडिया का मूल भाव होता है, सकारात्मक मार्गदर्शक की भूमिका समाज में अदा करना।
सम्मान समारोह श्री सम्मान समारोह 2021 में आज उपस्थित हैं। आदरणीय मंगल पांडे जी ने आपको बताया कि किस तरह डीटीवी लगातार भारत पूरे बिहार में अपनी जनता की आवाज को सरकार तक पहुंचाने का काम कर रहा है। और हम तो कई बार ब्रेकिंग न्यूज, मतलब सही में मैं कह रहा हूं कि ब्रेकिंग न्यूज कई बार मैंने आपसे देखा है। डीटीवी के चैनल पर ब्रेकिंग न्यूज जो आता है, कई बार जो हम लोग कभी यात्रा में रहते हैं पटना के बाहर, तो फेसबुक और व्हाट्सएप पर जो कार्यक्रम चलते हैं उसमें कई बार हम लोगों को यह महसूस हुआ कि डीटीवी ने पूरी तत्परता के साथ पूरे बिहार के न्यूज को फ्लैश करने का काम किया।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए dtvbharat. मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।